नमस्कार, तथ्य में आपका स्वागत है। मैं हूं मनीष अवस्थी। जी हां, तथ्य में हम बात करेंगे आखिर दुनिया का ऐसा कौन सा मुल्क है जहां के रईस लोग बैंक से कर्ज नहीं लेते। साल 2021 में नीदरलैंड की पेमेंट एसोसिएशन ने एक फैक्ट शीट निकाली है, जिसमें बताया गया था कि देश के लोग लोन लेने के मामले में कहां खड़े हैं। इसके मुताबिक उस साल लगभग 32 मिलियन डेबिट कार्ड्स के मुकाबले केवल 6.28 मिलियन क्रेडिट कार्ड्स का इस्तेमाल हुआ। इतने ही क्रेडिट कार्ड्स एक्टिव थे। इसमें भी काफी कार्ड होल्डर विदेशी मूल के थे। नीदरलैंड का बड़ा बाजार क्रेडिट की बजाय डेबिट कार्ड ही लेता है, या फिर आप कैश में पेमेंट कीजिए। क्रेडिट कार्ड का इस्तेमाल वहीं किया जाता है जहां ज्यादा रकम खर्च करनी हो, जैसे छुट्टियों पर बाहर जाते हुए या होटल बुकिंग में। ऑनलाइन शॉपिंग में या डेबिट कार्ड ही ज्यादा इस्तेमाल होता है। दो साल पहले जारी डेटा में माना गया कि डच आबादी लोन तो लेती है, लेकिन काफी छोटे। ज्यादातर लोग साढ़े ग्यारह हजार पाउंड से लेकर पंद्रह हजार पाउंड की ही रकम लेते हैं। यह रकम आमतौर पर छोटे समय के लिए ली जाती है। हाँ, होम लोन अकेली ऐसी चीज है जिसमें यहां बड़ा कर्ज लिया जाता है। इसकी भी वजह नीदरलैंड की राजधानी एम्स्टर्डम Europe का तीसरा सबसे महंगा शहर है। अगर यहां किराए पर मकान लेना चाहें, पहले नंबर पर लंदन और फिर पेरिस है, यानी कि फ्रांस। ऐसे में लोग किराए पर लंबी चौड़ी रकम खर्च करने की बजाय लोन लेकर अपना घर ही खरीद लेते हैं। उधार लेने से परहेज है डच कल्चर में। वहां ऋण कृत्या घृतम पिबेत, यानी कर्ज लेकर भी घी पीने का दर्शन नहीं चलता, बल्कि पैसे को खूब सोच समझकर खर्च करना सिखाया जाता है। नीदरलैंड जाएं तो एक बात कॉमन दिखेगी, वहां होटल या रेस्तरां में खाने पीने या कॉमन खर्चों पर बिल बांट दिया जाता है। इसे अंग्रेजी में सोल्जर पेमेंट कहते हैं। प्रेमी प्रेमिका और दोस्त भी आपस में बिल बांट कर आधा आधा चुकाते हैं। पति पत्नी भी घर के खर्च बांटते हैं। इससे किसी एक पर अतिरिक्त दबाव नहीं बनता और रिश्तों में पारदर्शिता बनी रहती है। लेट्स गो डच टर्म इस कल्चर को ही कहते हैं। डच संस्कृति में ग्लानि रहित जिंदगी जीने पर काफी जोर है। वे मानते हैं कि जितना वक्त भी दुनिया में रहें शांति से और बिना किसी गिल्ट के जीना चाहिए। ये चीज बाजार ही नहीं रिश्तों में भी झलकती है। अगर किसी कपल के बीच तनाव आ जाए तो लंबा समय बर्बाद कर दूसरे को धोखे में रखने की बजाय वे सीधी बात करते हैं और अलग हो जाते हैं। ये गिल्ट फ्री जिंदगी जीने का उनका अपना तरीका है। लोन या क्रेडिट के मामले में भी वह यही फलसफा लागू होता है। हम फ्यूचर में लौटाने के वादे पर सामान खरीद रहे हैं, लेकिन क्या हो अगर कल हम पैसे न लौटा सके। इस बात ने नीदरलैंड में क्रेडिट कार्ड के इस्तेमाल को सीमित कर दिया है। यूरोपियन देश फिनलैंड भी इस मामले में नीदरलैंड से मिलता जुलता है। वहां के लोग दिखावे और लालच से कोसों दूर रहते हैं। किसी के पास कितने पैसे हैं इसे लेकर वहां कहा जाता है स्टोरी ऑफ their own, यानी उनकी अपनी कहानी, अपना मसला है। वहां ना अपना फाइनेंशियल स्टेटस बताया जाता है, ना पूछा जाता है। यह भी एक कारण है कि फिनलैंड में दिखावा या देखा देखी ज्यादा खर्च करना नहीं मिलेगा। लालच को लेकर यहां कोई लोक कथाएं, यानी कि कई ऐसी लोक कथाएं हैं जी हाँ, तथ्य जो बताती हैं कि जरूरत से ज्यादा चाहना हमेशा परेशानी लाता है। यहाँ के स्कूल करिकुलम और साहित्य में भी ये बात झलकती है। इस पर कई शोध भी हो चुके हैं। अबो एकेडमी यूनिवर्सिटी में बाकायदा एक पेपर होता है जो ग्रीड यानी लालच, ग्रीड, ग्रीड, लालच की बुराइयों पर बात करता है। अब आइए तथ्य में आपको बताते हैं, इसे एक उदाहरण से समझते हैं। कुछ साल पहले रीडर्स डाइजेस्ट ने एक टेस्ट किया, लॉस्ट वॉलेट टेस्ट के तहत दुनिया के बहुत से शहरों में एक सौ बयानवे पर्स गिराए गए। सब में पचास डॉलर थे, साथ में वॉलेट के मालिक का पता भी था। वॉलेट ऐसी जगहों पर गिराया गया जहां से उठाया जाना आसान और किसी को शक न हो। इसमें पाया गया कि फिनलैंड में गिराए गए बारह वॉलेट में से ग्यारह कुछ ही देर में वापस लौटा दिए गए। पाने वाले ने पर्स देखकर मालिक को फोन किया और उसे वॉलेट की जानकारी दे दी। टेस्ट के आखिर में फिनलैंड के हेलसिंकी शहर को दुनिया का सबसे ईमानदार शहर माना गया। जी हां, तो आपने देखा आखिर डच कल्चर क्या होता है और फिनलैंड के ईमानदारी की कहानी। तथ्य में आज के लिए फिलहाल इतना ही। नमस्कार।